नमस्कार दोस्तो कुक्वित वैशन में आपका स्वागत है दोस्तो देखे आज मैं आपके लिए वरत के लिए बहुती टेस्टी कम तेल में बना हुआ नाश्ता लेके आई हूँ और इसके साथ दोस्तो मैं आपको एक बहुती टेस्टी चटनी की बी रेसिपी इसमें देने वाली हूँ जिसे कि आप वरत में खा सकते हैं यह हमारा नाश्ता दोस्तो बहुती जल्दी सिरफ 10 मिनट में तैयार होगा बनके और यह एक परफेक्ट नाश्ता है दोस्तो वरत के लिए उपवास के लिए तो चलिए रेसिपी को शुरू करते हैं तो दोस्तो यहां सबसे पहले हम चटनी बनाएंगे जिसके लिए मैंने डेसिकेटीड कोट कोरनट लिया है जिसके साथ साथ मैंने थोड़ा सा दोस्तो मुंगफली के दाने ले लिये हैं तीन वड़े चम्मच अद्रक और हरी मिर्च ले लिये हैं थोड़ी सी मैंने और इन सब चीजों को दोस्तो मिक्सर में डाल करके हम इसका एक दरदरा सा पेस्ट तयार कर लेंगे सबसे पहले मैंने मुंगफली और अद्रक और हरी मिर्च का दरदरा सा पेस्ट तयार कर लिया है इसके साथ साथ दोस्तो मैंने यहाँ पर सुखा नारियल का बुरादा डाला है और दो से तीन चम्मच हम इसमें दही आट करेंगे दही हमें खटी नहीं लेनी है नॉर्मल वाली लेनी है और इसको भी एक बार हम चला लेंगे तो देखिए कंसिस्टेंसी अभी काफी गाड़ी है तो इसको अड़िस्ट करने के लिए हम थोड़ा सा इसमें पानी आट कर लेंगे चलिए इसको एक बार फिर चला लेते हैं यहाँ पर दोस्तों मैंने इसको चला लिया है तो चलिए इसको भी हम अपनी बाउल में निकाल लेते हैं इसकी मैंने कुछ इस तरह की कंसिस्टेंसी रखी है तो चलिए इनको एक बाउल में निकाल लेते हैं अपनी चटनी को तो यह हमने बहुत ही बढ़िया सी चटनी बना ली है फाइनली हम इसमें नमक एड़ कर देंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग और यह हमारी चटनी किसी भी नाश्टे के साथ आप इसको बहुत ही अच्छे से खा सकते हैं बहुत ही बढ़िया इसका टेस्ट आएगा दोस्तों तो चलिए हमारी चटनी तैयार है तो अभी हम अपना नाश्टा बनाना शुरू करते हैं तो यहां पर दोस्तों मैंने समा क्या आठा ले लिया है जुवरत वाला आठा रहता है वह मैंने ले लिया है आधा कप दोस्तों इसका हम एक पतला सा पेस तैयार कर लेंगी तो आधा कप मैंने इसमें पानी डाल दिया है तो इसका एक हम पतला सा गोल तैयार कर लेंगे गूल तयार है तो अभी हम इसमें कुछ और चीज़े आड़ करेंगे तो सबसे पहले मैंने दोस्तों यहां पर हरी मिर्च और अद्रक ले लिए जिसको कि मैंने बारी काट लिया है तो इसके साथ साथ कुछ धनिया की पतिया हम इसमें डाल देंगे यहां पर दोस्तों एक अलू को मैंने उबाल करके कद्दू कस करके रखा हुआ था उसको मैंने इसमें एड़ कर दिया है तो सारी चीज़ों को अच्छे से एक बार मिक्स कर लेंगे तो अभी जो हमारा बैटर है काफी ड्राई है तो इसको सेट करने के लिए दोस्तों हम इसम में पानी एड़ करते जाएं तो यहां पर मैंने 1 1 कप पहले पानी अट किया था 1 कप मैंने अब पानी समें एड़ कर लिया है एक अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि यसमें बिल्कुल भी लंस ना रहे तो तोभी हम इसमें टेस्ट के कॉडिंग नमक कर लेंगे थोड़ा सा में जीरा एट कर लेंगे फ्लेवरिंग के लिए और थोड़ी सि हम इसमें लाल मिर्च पाउडर आड कर देंगे बस और हमें इसमें कुछ भी एड नहीं करना दोस्तों ये हमारा मिक्स्चर तैयार है हमारा नाश्टा जो है वो बनने के लिए तैयार है तो चलिए अभी हम अपना नाश्टा बनाने शुरू करते हैं तो इसकी कंसिस्टेंसी दोस्तों कुछ इस तरह की हमने रखने है हमें बहुत ज्यादा पतली या गाड़ी नहीं रखनी तो चलिए की हमारे बैटर तयार है तो आज का ऐम नाश्ता दोस्तों अपेपन में बनाएंगे जिससे कि हमारा जो ओयल है बहुत ही कम इस्तमाल होगा हमारे नाश्टे में तो सारे कैविटी को मैंने हलकालका सा ओयल कर लिया है और सारे हम खानों में जो अपना मिक्सचर है वो डाल देंगे फ्लेम को दोस्तो हम बिल्कुल स्लो रखेंगे और बिल्कुल slow flame पर हम इसको दोनों साइड पर डेट से 2-2 मिनट दोनों साइड पर हम इसको पका लेंगे और उपर से हम इसको धक करके अच्छे से cook करेंगे तो लीजिए सारी cavity मैने भर लिया तो इसको अभी धक कर लगा करके पका लेते हैं तो लीजिए लगबग एक मिनट हो चुका है और इसको अभी हम पलट लेंगे तो देखिए एक साइट का कलर काफी अच्छा गोल्डन आया है दूसरी साइट से भी दोस्तों हम इसको इसी तरह से कुक कर लेंगे सारे अपने नाश्टे को हम पलट देंगे और फिर से हम ढख करके इसको एक से डेड़ मिनट और पका लेंगे दूसरी साइट से भी तो दोस्तों जब तक हमारे नाश्टा तयार रहता है आपसे रिक्वेस्ट करूंगी कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ये बिल्कुल फ्री है ताकि ऐसी अच्छी अच्छी वीडियो आप तक पहुंचती रहें तो यहाँ पर देखिए मेरा जो नाश्टा है दोस्तों दोनों साइट से अच्छे से पग गया है तो चील लीजिए इसको भी हम प्लेट पर निकाल लेते हैं लीजिए दोस्तों मेरा वरत का नाश्टा और बहुत ही टेस्टी चटनी जिसकी की रेसिपी मैं आपको दे चु करें और मुझे बताएं आपको मेरी ये रत वाली वीडियो कैसी लगी वीडियो को अपने दोस्तों के साथ लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी ना भूले ताकि और लोग भी दोस्तों इसका फाइदा जरूर उठा सकें तो लीजिए आज के लिए बस यही था आगे फिर म पैशन के साथ जूड़े रहें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक जरूर करें धन्यवार